Competition Community के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका हार्दिक अभिनंदन है। मैं आपका दोस्त एम एम आलम। हम लोग आज पॉलिटी का जो सेक्शन है उसमें 1919 का अधिनियम देखने जा रहे हैं। तो शुरू करने से पहले कुछ चीज़ें बहुत ध्यान में रखिएगा। वो ये है कि आप जो पढ़ाई कर रहे हैं वास्तव में अपनी बेहतर समझ के लिए, अपने आप को ग्रूम करने के लिए, अपनी पर्सनालिटी डेवलपमेंट के लिए कर रहे हैं। तो पढ़ने का मतलब ये सिर्फ नहीं होगा कि आप जो है सिर्फ इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करें, बल्कि पढ़ करके अपनी एक समझदारी विकसित करें, जिसका फ़ायदा आपको प्री में तो मिलेगा ही मिलेगा, मेंस में मिलेगा, इंटरव्यू में मिलेगा। इसके अलावा आप जब अपने फील्ड में आएंगे तो वहाँ भी जब आपका, आपका जो काम करने का अंदाज़ होगा वो सबसे अलग होगा और बहुत जल्दी आप जो है बहुत सारे अवार्ड से नवाजे जाएंगे और आपको हर कोई जो है आपका नाम लेने वाला होगा। तो इसलिए पढ़ाई जो करना है वो पढ़ाई अपने एक अलग अंदाज में करना है। जो एकेडमिक पढ़ाई होती है उस तरीके से पढ़ाई नहीं, बल्कि आपका सिविल सर्विसेज के लिए एक एस्पिरेंट के रूप में अपनी, रूप में अपनी पढ़ाई करनी है। वैसे जो, वैसे भी एकेडमिक जो पढ़ाई होनी चाहिए वो भी इसी तरीके से होनी चाहिए, लेकिन भारत में आप जानते ही हैं एजुकेशन सिस्टम का क्या हाल है। लेकिन फिर भी चलिए आइए हम शुरू करते हैं। तो आज हम जो शुरू करने जा रहे हैं वो भारत शासन अधिनियम 1919 शुरू करने जा रहे हैं। तो ये अधिनियम आया है, तो ये अधिनियम आने से पहले एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि हम ये जानते हैं कि ये अधिनियम तब आया है जब हमारे देश पर अंग्रेज़ों का शासन था। तो इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि आप इस बात को अंडरस्टूड माने कि अगर कोई विदेशी शासक है आपके यहाँ तो जाहिर सी बात है वो अपनी सत्ता को बनाए रखने के लिए सारे प्रयास करेगा, है ना। और अगर कुछ ऐसी चीज़ नज़र आती है कि जो आम जनता की भलाई के लिए है तो कहीं ना कहीं उसको मजबूर होना पड़ा होगा। तो वो मजबूरी जो उसकी है जिसके तहत जो इस अधिनियम को लाया गया है, तो उसके लिए एक पृष्ठभूमि है। हम उस पृष्ठभूमि पर एक चर्चा करते हैं। वो पृष्ठभूमि क्या है भाई? पृष्ठभूमि कुछ इस तरीके से है कि 1914 में प्रथम विश्व युद्ध हुआ, प्रारंभ हो गया और हम भारतीयों ने अंग्रेज़ों का पूरा पूरा साथ दिया। मतलब हमारे देश के लोगों ने हर तरीके से, यानी कि सेना में भी भर्ती हो करके और ऐसे भी आमतौर पे जो जनता जो थी और बड़े-बड़े जो हमारे जो, आ, नेता थे, उन लोगों ने क्या किया कि अंग्रेज़ सरकार को कहीं भी परेशान होने नहीं दिया, बल्कि आम जनता से अपील भी की कि अब भाई ज़्यादा से ज़्यादा लोग सेना में भर्ती हों और इस प्रथम विश्व युद्ध में ब्रिटिश सरकार का साथ दें। तो ये जो, आ, साथ जो भारतीयों के द्वारा दिया गया, तो एक उम्मीद के साथ दिया गया कि अगर हम ये साथ देते हैं तो कहीं ना कहीं इसका फ़ायदा हम भारतीयों को मिलेगा। तो ये जो साथ था उन्नीस सौ, उन्नीस सौ चौदह का जो, अ, विश्व युद्ध था, उसमें जो भारतीयों के द्वारा जो दिया गया साथ था, उसके बदले में लोग ये एक्सपेक्ट कर रहे थे, ये उम्मीद कर रहे थे कि अंग्रेज़ सरकार हम भारतीयों के लिए कुछ बेहतर करेगी। इम्पोर्टेंट चीज़ है। तो इस दौरान जो भी चीज़ें थीं, जो एक कहा जाता है कि जो उम्मीद थी, उस उम्मीद को जो शक्ल मिला, उसको जो मूर्त रूप प्राप्त हुआ, वो कहाँ से मिला भाई? यह हुआ था 1916 में लखनऊ समझौता। लखनऊ समझौता ये किनके किनके बीच हुआ था भाई? ये हुआ था कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच में। तो कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच में जो लखनऊ समझौता हुआ था, उसमें क्या किया गया, कुछ मांगों की लिस्ट तैयार की गई। उन मांगों की लिस्ट का प्रभाव भी आपको मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार में दिखाई पड़ेगा, यानी भारत शासन अधिनियम 1919 में दिखाई पड़ेगा। हम आगे उसके बारे में चर्चा करेंगे। दूसरी बात है कि इस दौरान आपने देखा होगा क्या, होम रूल आंदोलन, होम रूल आंदोलन चल रहा था एनी बेसेंट और तिलक जैसे महान नेताओं के अधीन। तो ये होम रूल आंदोलन जो है उसने भी क्या किया था, भारत में एक जागरूकता पैदा करने में अहम रोल अदा किया था। लोगों के अंदर राष्ट्रवाद की भावना आ रही थी, लोग जो है अपने हितों के प्रति क्या हो रहे थे, जागरूक हो रहे थे। तो इसका भी एक प्रेशर था अंग्रेज़ सरकार पर। इसके बाद हम देखते क्या है, उस दौरान जो है क्रांतिकारी आंदोलन, क्रांतिकारी राष्ट्रवाद, क्रांतिकारी राष्ट्रवाद भी क्या था उस दौरान बड़ी मात्रा में देखा जा रहा था। तो ये सब चीज़ें जो हैं कहीं ना कहीं अंग्रेज़ सरकार को चिंतित भी कर रही थी कि अगर क्रांतिकारी राष्ट्रवाद और जिस तरीके की जनभावना लोगों के अंदर जो है वो पैदा हो रही थी, तो वो कहीं ना कहीं उनके लिए क्या है, सत्ता को चुनौती के रूप में दिखाई पड़ रही थी। तो ऐसे सिचुएशन में इन सारी परिस्थितियों को क्या करना था, एक एड्रेस करना ही था। नहीं एड्रेस करते तो जाहिर सी बात है कि फिर आम जनता में एक असंतोष की जो मात्रा थी वो और ज़्यादा बढ़ती चली जाती। तो इसी संदर्भ में क्या हुआ कि जो उस दौरान जो मॉन्टेग्यू, ये मॉन्टेग्यू जो थे वो क्या थे, भारत सचिव थे, और ये चेम्सफोर्ड जो थे ये क्या थे, वायसराय थे भारत के। तो मॉन्टेग्यू ने क्या किया, इंग्लैंड में एक घोषणा की थी। वो घोषणा क्या थी कि हम भारतीयों के लिए उत्तरदायी सरकार की स्थापना करेंगे। तो ये घोषणा जो है इसको, चूँकि ये 1917 अगस्त में आया था इसलिए कहा जाता है ये अगस्त प्रस्ताव के तौर पे कहा जाता है, अगस्त घोषणा के रूप में जाना जाता है। तो यहाँ पे जो उन्होंने मॉन्टेग्यू ने क्या किया, घोषणा किया ब्रिटेन में, उसके बाद वो क्या है, भारत आए। भारत आकर के उन्होंने क्या किया, जो वायसराय चेम्सफोर्ड थे इनके साथ मिल करके उन्होंने भारत में दौरा किया। दौरा करने के बाद उन्होंने क्या किया, मांगों की एक लिस्ट बनाई और उसके बाद उसको एक रिपोर्ट की शक्ल दी। रिपोर्ट जो है इसलिए इसको क्या कहा जाता है, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिपोर्ट भी कहा जाता है। तो ये रिपोर्ट जो है फिर कहाँ गई, ब्रिटेन में संसद में गई। वहाँ से उस रिपोर्ट के आधार पर भारत शासन अधिनियम जो है 1919 बना और फिर वो क्या हुआ, भारत पे आया।
तो यहाँ तक हम लोगों ने क्या देखा, पृष्ठभूमि देखी। अब पृष्ठभूमि के बाद हम ये देखते हैं कि इस पृष्ठभूमि का इस पर कितना असर पड़ा है, क्या-क्या चीज़ें चेंजेस के रूप में दिखाई पड़ रही हैं, किस तरीके से ये भारतीयों के लिए लाभदायक था और हम संवैधानिक विकास की किस अवस्था को प्राप्त कर चुके हैं, है ना। तो ये देखने की कोशिश करते हैं हम। चलिए हम लोग देखते हैं पहला इसमें क्या है भाई। पहला जो है केंद्र में द्विसदनीय विधानमंडल की स्थापना की बात की इसमें की गई थी। भारत शासन अधिनियम में क्या किया गया था, पहला जो पॉइंट है वो केंद्र में द्विसदनीय विधानमंडल की स्थापना की करने की बात की गई थी, जिसमें कि राज्य परिषद जो है क्या है, उच्च सदन। जैसे आज हमारे देश में राज्यसभा है, उसी तरीके से क्या थी उस समय राज्य परिषद थी जो उच्च सदन के रूप में जानी जाती थी। इसमें साठ सदस्य होते थे, साठ में से चौंतीस जो है वो मनोनीत होते थे और छब्बीस सॉरी चौंतीस जो है वो निर्वाचित होते थे और छब्बीस जो है वो क्या होते थे, मनोनीत होते थे। दूसरी बात, दूसरा जो है वो सदन क्या होगा भाई, विधानसभा। विधानसभा जिसको कि हम निम्न सदन, आज हमारे देश में क्या है, लोकसभा जैसी संस्था है, तो ये क्या है, विधानसभा उस समय कही जाती थी। इसमें क्या है, एक सौ पैंतालीस सदस्य की बात की गई थी, जिसमें क्या है एक सौ पैंतालीस में एक सौ चार जो है वो क्या होते थे, निर्वाचित होते थे और बाकी जो है इकतालीस जो है वो क्या होते थे, आपके मनोनीत होते थे। अब यहाँ पे हम देखते हैं क्या कि ये जो पृष्ठभूमि हमने पढ़ा है उसका कोई प्रभाव इस पे पड़ा है कि नहीं पड़ा है। तो यहाँ पे जो लखनऊ समझौता हुआ था, लखनऊ समझौता में एक मांग रखी गई थी कि जो आ, जो आ, सरकार है, जो इसमें जो एडिशनल जो सदस्य हुआ करते थे, इसको भी थोड़ा समझने की कोशिश कीजिएगा कि जो अतिरिक्त सदस्य होते थे पहले साठ होते थे, अब उसको जो है बढ़ा करके क्या कहा गया लखनऊ समझौता में कि उसको बढ़ा करके एक सौ पचास कर दिया जाए, जिसमें क्या हो, जिसमें जो है पचहत्तर सदस्य जो हैं वो क्या हो, भारतीय हों, और भारतीय होने के साथ साथ उसमें भी वन थर्ड जो है वो क्या हो, मुस्लिम प्रतिनिधि हों उसके, है ना। तो ये मांग रखी गई थी। तो अब यहाँ पे देखने वाली बात यह है कि एक सौ पचास सदस्यों जो अतिरिक्त सदस्यों की संख्या जो है एक सौ पचास करने की बात की गई थी, उसमें क्या स्थिति आई है। तो यहाँ पे देखने वाली बात यह है कि जैसे मान लीजिए क्या है कि इसकी अगर हम बात करते हैं तो इसमें चौंतीस जो है निर्वाचित हुए, है ना, और इसमें जो है एक सौ चार निर्वाचित हुए। तो यहाँ पे देखने वाली बात यह है कि एक सौ चार और एक सौ चौंतीस मिला करके क्या, यहाँ तो डेढ़ सौ की मांग की गई थी, डेढ़ सौ जो है अतिरिक्त सदस्यों की बात की गई थी जिसमें पचहत्तर भारतीयों की बात की गई थी, लेकिन यहाँ पे क्या दिखाई पड़ रहा है कि पचहत्तर से दुगना लगभग क्या है भारतीय सदस्यों के यहाँ पे नियुक्ति हो रही है। तो इसका मतलब क्या हुआ, कहीं ना कहीं ये लखनऊ समझौते में जो मांग रखी गई थी उसका ही प्रभाव यहाँ पे दिखाई पड़ता है, ठीक है। दूसरी बात है कि यहाँ पे जो है ये केंद्रीय द्विसदनीय विधानमंडल की स्थापना की गई थी, इसमें यह भी कहा गया था कि कोई भी कानून अगर बनता है तो कानून बनने का मतलब ये है कि वो दोनों सदनों से पारित होना चाहिए, है ना। दोनों सदनों से पारित होने का मतलब क्या हुआ, इसमें जो भारतीय सदस्य, जो निर्वाचित सदस्य हैं, उनका भी क्या है उस कानून पर प्रभाव दिखाई पड़ेगा। अगर वो भारतीयों के हितों में है तो इसका मतलब वो लागू होगा, पास होगा। अगर नहीं है तो इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पे उनको पास करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। और ये भी कहा गया कि जो विवाद की अगर स्थिति होती है दोनों सदनों में पारित होने के संदर्भ में, यानी एक सदन पारित कर रहा है दूसरा सदन पारित नहीं कर रहा है, तो उस स्थिति में क्या कहा गया है कि संयुक्त समिति, संयुक्त कॉन्फ्रेंस और संयुक्त बैठक का प्रावधान किया गया, ताकि जैसे आज भी आप देखते हैं एक सौ अनुच्छेद 108 के तहत संयुक्त बैठक का प्रावधान किया गया है ना, तो उसी तरीके का प्रावधान यहाँ भी है और संयुक्त समिति वगैरह आज भी बनती है, उसी तरीके का प्रावधान वहाँ भी किया गया था। तो ये चीज़ें जो है कहा जा सकता है कि एक तरीके से क्या है कि भारतीयों के लिए संवैधानिक विकास में एक एक नई चीज़ जो है वो शामिल हो रही है, जिसमें क्या है भारतीयों का प्रतिनिधित्व भी बढ़ता दिखाई पड़ रहा है और साथ ही साथ कोई भी कानून अगर बन रहा है तो उस कानून पर भारतीयों का प्रभाव भी बढ़ाने की कोशिश में दिखाई पड़ती है। तो ये चीज़ हो गया पहला पॉइंट हमारा। इसके बाद हम देखते हैं क्या कि ये जो आपका भारत शासन अधिनियम 1919 है, प्रथम बार किसी भी अधिनियम में प्रस्तावना का प्रावधान किया गया। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। और उस प्रस्तावना की अगर हम बात करें तो उस प्रस्तावना में स्पष्ट रूप से कहा गया था कि भारत में ब्रिटिश सरकार उत्तरदायी सरकार स्थापना स्थापित करने का उद्देश्य रखती है या इस उद्देश्य से प्रयास करेगी, है ना। तो ये चीज़ जो है अपने आप में बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण था कि भारत में उत्तरदायी सरकार की स्थापना की बात की जा रही है और यहाँ तक कि इस अधिनियम के प्रस्तावना में भी इस बात को मेंशन कर दिया गया था। तो ये एक मेरे समझ से संवैधानिक विकास में एक बहुत महत्वपूर्ण चीज़ हुई है। फिर आगे चलते हैं हम लोग अगले पॉइंट की तरफ। अगला पॉइंट जो है वायसराय के कार्यकारिणी परिषद की बात करें, हम लोगों ने देखा क्या है कि 1861 से ही, है ना, जो वायसराय के जो कार्यकारिणी परिषद हुआ करती थी, तो कार्यकारिणी परिषद में देखा गया कि ये छः सदस्य रहे हमेशा से, है ना, छः सदस्य हमेशा से रहे। और अगर ये कहें कि 1919 के अधिनियम तक, तो उससे उस त, उस समय तक जो है वो क्या है, केवल एक सदस्य जो होता था वो भारतीय होता था उसमें, तो एक सदस्य भारतीय होता था। अब ये देखने वाली बात है कि लखनऊ समझौते में ये कहा गया कि जो वायसराय की कार्यकारिणी परिषद है उसमें कम से कम आधे भारतीय सदस्य हों। तो अब यहाँ देखने वाली बात ये है कि वायसराय के कार्यकारिणी परिषद तो छः तो छः की छः ही रही, सारे मेंबर्स जो रहे वो छः ही रहे, लेकिन अब ये कह दिया गया कि एक से बढ़ाकर भारतीयों की संख्या क्या कर दिया गया, अब तीन कर दिया गया। इसका मतलब ये भी दिखाई पड़ता है लखनऊ समझौते का एक तरीके से असर ही दिखाई पड़ता है। तो यहाँ तक हमने देखा क्या, यहाँ तक हमने देखा कि केंद्र में द्विसदनीय विधानमंडल की स्थापना दिखाई पड़ी, भारतीयों का प्रतिनिधित्व बढ़ता हुआ दिखाई पड़ा, साथ ही साथ आज अपने संविधान में जो चीज़ें जैसे संयुक्त बैठक, संयुक्त समिति का जो प्रावधान दिखाई पड़ता है वो भी क्या है 1919 के अधिनियम में ही हम इंट्रोड्यूस होते दिखाई देखते हैं। साथ ही साथ हम ये देखते हैं कि वायसराय के कार्यकारिणी परिषद की बात अगर करें तो उसमें भी भारतीयों का प्रतिनिधित्व जो है वो बढ़ा है ना। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं।
अगले पॉइंट में हम देखते हैं क्या कि जो इस अधिनियम में ये कहा गया था कि हम एक उत्तरदायी सरकार की स्थापना करने जा रहे हैं। तो इसमें ये चीज़ें दिखाई भी पड़ती हैं कि जो प्रांतीय जो विधानमंडल है, उस प्रांतीय विधानमंडल को क्या किया गया, प्रांतीय विधानमंडल के प्रति उत्तरदायी बना गया। मतलब ये हुआ कि इस मंत्रिमंडल को जवाब किसको देना है, इस मंत्रिमंडल को जवाब देना है प्रांतीय विधानमंडल को। इस तरीके से क्या देख रहे हैं हम, प्रांतों में एक उत्तरदायी सरकार की स्थापना दिखाई पड़ती है यहाँ पे। अगला पॉइंट की अगर हम बात करते हैं, जिसके बारे में हम बात करने से पहले ये बात ज़रूर कर लें कि ये जो द्वैत शासन की बात हम करने जा रहे हैं, द्वैत शासन जो 1919 का अधिनियम है वो द्वैत शासन के नाम से ही जाना जाता है। मतलब ये है कि इस अधिनियम की जान जो है, इस अधिनियम का जो केंद्र बिंदु है वो क्या है, प्रांतों में द्वैध शासन। तो द्वैध शासन को हम समझने की कोशिश करते हैं। ये चीज़ आप ध्यान में रखिएगा, हो सकता है ये आपके प्री में इस टाइप का क्वेश्चन पूछ ले कि जो प्रांतों में द्वैत शासन की जो अवधारणा थी उसके प्रणेता कौन थे, तो हमेशा याद रखिएगा लियोनस कार्टिस जो थे इसके प्रणेता थे। ये आपके प्री का क्वेश्चन बन सकता है, है ना। चलिए हम आगे चलते हैं। तो प्रांतों में द्वैत शासन की स्थापना करने के लिए जो किया गया प्रावधान, उसमें जो पहला चीज़ किया गया वो ये किया गया कि जो केंद्र का जो जो टोटल जो संपूर्ण एक विषय था, उस विषय को क्या किया गया, केंद्रीय सूची और प्रांतीय सूची में बांट दिया गया। केंद्रीय सूची पर किसका अधिकार था, वायसराय और उसकी पूरे सरकार जो थी केंद्र के स्तर पर, उसका जो अधिकार था उन सूचियों पे वो कानून बनाता था, नीतियाँ बनाता था, उसको लागू करता था। और दूसरी सूची जो थी वो प्रांतीय सूची थी, जिसमें क्या है, प्रांतीय विषयों को शामिल किया गया था। प्रांतीय विषयों पर किसका अधिकार था भाई, प्रांत का जो गवर्नर होता था, गवर्नर और उसका जो है जो भी मंत्रिमंडल और उसका जो परिषद होती थी वो क्या करती थी, उन विषयों पर कानून बनाती थी, उन विषयों पर नीति बनाती थी, उसको लागू करती थी। तो यहाँ पे समझने वाली बात यह है कि हमने देखा कि एक संपूर्ण विषय को केंद्रीय सूची और प्रांतीय सूची में बांट दिया गया। अब प्रांतीय सूची को भी क्या किया गया, द्वैत शासन यहीं से शुरू होता है कि प्रांतीय सूची को भी क्या किया गया, दो भागों में बांटा गया। एक जो था वो था आरक्षित विषय और दूसरा जो था वो क्या था, हस्तांतरित विषय। ठीक है, आरक्षित विषयों में जो शामिल था वो था राजस्व, न्याय, वित्त, पुलिस आदि, ये सब जो विषय थे वो क्या रखा गया था, आरक्षित विषय में रखा गया था। और हस्तांतरित विषय में क्या रखा गया था भाई, जैसे स्वास्थ्य है, सफाई है, स्थानीय स्वशासन है, कृषि है, ये सारी चीज़ें जो हैं वो किस में रखा गया, स्थानांतरित विषय में, हस्तांतरित विषय में रखा गया। महत्वपूर्ण चीज़ ये है, महत्वपूर्ण चीज़ ये है कि अगर ये कहा जाए आरक्षित विषय, तो इस इन विषयों पर जो काम करना था, जो नीतियाँ बनानी थी, कानून बनाना था, वो किसको बनाना था भाई, उस पर जो है गवर्नर अपनी परिषद जो गवर्नर था उसकी जो परिषद होती थी, ध्यान रखिएगा गवर्नर का परिषद मतलब ये हुआ कि गवर्नर और उसके जो कार्यकारिणी में जो लोग थे, जो उसके अपने थे, मनोनीत थे, है ना, वो लोग जो है क्या होते थे, इसमें शामिल होते थे। उन, ये किस पे, आरक्षित विषयों पर क्या करते थे, अधिकार रखते थे। दूसरा जो है वो क्या है, हस्तांतरित विषय है। तो हस्तांतरित विषय में क्या होगा, जो भारतीय मंत्रियों का मंत्रिमंडल था, है ना, गवर्नर जो था वो भारतीय मंत्रियों का जो एक मंत्रिमंडल था उसके साथ मिल करके क्या करता था, वो हस्तांतरित विषयों पर कानून बनाता था, नीतियाँ बनाता था। अब समझने वाली बात ये है, अब समझिएगा इस चीज़ को और इसको स्वाभाविक मान के चलिएगा, क्योंकि हम लोग पहले ही बात कर चुके हैं, किस तरह की बात कर चुके हैं कि ये चूँकि विदेशी शासक थे तो विदेशी शासक का कभी भी उद्देश्य ये नहीं होता है कि वो जो है आम जनता के हितों के लिए काम करे, वो हमेशा अपनी सत्ता को बनाए रखने और उसको और ज़्यादा मजबूत करने की ही कोशिश करते नजर आएंगे। तो हमको ये बात, मैं आपसे ये भी, मैं ये जो बात कह रहा हूँ बार बार आपसे, वो इसलिए भी कह रहा हूँ क्योंकि मैंने कहा कि जो पढ़ाई कर रहे हैं, पढ़ाई आपकी पर्सनालिटी डेवलपमेंट के लिए है ना। एक प्रशासनिक अधिकारी को हमेशा याद रखिएगा इस चीज़ को कि वो बहुत इमोशनल हो करके वो डिसीज़न नहीं लेता है। भाई इंसान है तो इमोशनल तो होगा ही, वैल्यू हो, होगा ही उसके साथ, लेकिन जब उसको डिसीज़न लेना रहता है तो वो बहुत निष्पक्ष और बहुत ऑब्जेक्टिविटी के साथ बहुत तार्किक निर्णय लेता है। तो यहाँ पे समझने वाली बात ये है कि अगर मैं ये सब चीज़ बता रहा हूँ तो आप इस बात को समझेंगे कि अंग्रेज़ सरकार ने क्या किया, भारतीयों के साथ धोखा किया। तो मैं ये कह रहा हूँ कि 1919 का अधिनियम वास्तव में भारतीयों के साथ एक प्रकार का धोखा था या एक झुंझुना सिर पकड़ा दिया गया। तो इसका मतलब ये है कि आपको ये समझना होगा कि ये तो अंडरस्टूड था। जब आप ये समझ लेंगे कि ये स्वाभाविक था, अंडरस्टूड था, तो आपको गुस्सा नहीं आएगा, है ना। आपको गुस्सा नहीं आएगा तो जाहिर सी बात है कि अगर आप कोई अंग्रेज टूरिस्ट देख लें तो आपको ये गुस्सा नहीं आएगा कि सारे लोगों ने हमारे साथ क्या किया है, गलत किया है, हमारे साथ गलत किया है, हमारे ऊपर इतना दिन शासन किया है, हम उसको गाली देना शुरू कर दें या कभी मौका ऐसा मिले तो हम एक आध दो थप्पड़ मार भी दें। तो ये बिल्कुल गलत तरीका है। एक प्रशासनिक अधिकारी का ये वाला तरीका, ये वाला रवैया, इस प्रकार का व्यवहार की उम्मीद नहीं कर सकते हैं, है ना। तो मैं आपको ये चीज़ जब कह रहा हूँ कि इसको स्वाभाविक मानिएगा कि विदेशी सरकार कोई भी होती है, मैक्सिमम ऐसे ही होती है, तो इसका मतलब ये है कि इसको आप स्वाभाविक मान लेंगे तो आपको गुस्सा कम आएगा। और एक प्रशासनिक अधिकारियों में वो सारे प्रयास करने चाहिए जिससे क्या है उसको गुस्सा कम से कम आए, ताकि उसका जो निर्णय हो वो तार्किक हो, बहुत वस्तुनिष्ठ हो, है ना, जो कि हमारा संविधान कहता है, है ना। तो एक प्रशासनिक अधिकारी को मैं आपको ये सब बातें इसलिए बता रहा हूँ कि आप ये सब जानने के बाद अपनी पर्सनालिटी में वो सुधार कर सकें, ताकि आप मेंस में कुछ भी लिखें, ऐसे कुछ लिखें या इंटरव्यू बोर्ड के सामने जाएं तो वहाँ पे क्या हो, वहाँ पे आपको अच्छे मार्क्स मिलें, उनको ये बात समझ में आए कि ये बंदा जो है वो डिज़र्व करता है एक सिविल सर्वेंट बनने के लिए, है ना। तो इसलिए ये सब चीज़ ध्यान रखिएगा। पढ़ना ही सिर्फ नहीं है बल्कि हमको पढ़ता पढ़ा लिखा दिखना भी चाहिए, ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। इसलिए मैं आपको ये बात बार बार समझा रहा हूँ कि विदेशी सरकार है, इससे बहुत ज़्यादा उम्मीद मत करिएगा। ये तो हमारा दम था कि हमने क्या किया, आज़ादी प्राप्त कर ली ना, तो इसका मतलब ये है कि हम जो पढ़ रहे हैं उसको सिर्फ पढ़िए, उसको समझिए, और कुछ चीज़ें जो स्वाभाविक हैं उसको स्वाभाविक मान के चलिए, उस पर गुस्सा होने की ज़रूरत नहीं है, किसी से नफरत करने की ज़रूरत नहीं है, है ना। जितना कम गुस्सा करेंगे, जितना कम नफरत करेंगे, आपके निर्णय उतने ही तार्किक होंगे, वस्तुनिष्ठ होंगे। ठीक है, आगे चलते हैं। चलिए, तो यहाँ पे हमने क्या देखा कि हम अगर ये दो विषयों की बात कर रहे हैं तो इन दो विषयों में हमने देखा क्या, अब राजस्व है, न्याय है, वित्त है, पुलिस है, जितना महत्वपूर्ण चीज़ है वो आरक्षित विषय में डाल दिया गया, जिस पर गवर्नर अपने परिषद के माध्यम से क्या करता था, शासन चलाता था, है ना। और दूसरा जो है हस्तांतरित विषय, जो भारतीयों की वास्तविक जो ज़रूरतें थीं उन सभी चीज़ों को क्या है डाल दिया गया हस्तांतरित विषय में। अब इस पर जो अधिकार भारतीय मंत्री और मंत्रिमंडल का नहीं था, है ना। तो यहाँ पे महत्वपूर्ण चीज़ ये है, जैसे मान लीजिए क्या है कि इसके लिए हमने क्या है कोई नीति बनाई, कोई कानून बनाया, तो अब इसके लिए पैसे चाहिए ना भाई, है ना, पैसे चाहिए। तो इसका मतलब ये है कि ये किस में है, ये आरक्षित विषय में शामिल किया गया है। अब पैसा है नहीं तो नीतियाँ बना के कोई फ़ायदा हुआ आपका? कानून तो वो बेहतर होता है या नीतियाँ वो बेहतर होती हैं जो भले थोड़ा कम अच्छी बनी हो लेकिन लागू बहुत बेहतरीन तरीके से हो, है ना। बहुत अच्छे कानून भी बन जाए, बहुत अच्छी नीतियाँ बन जाए, लागू ना हो पाए तो उसका कोई मतलब नहीं हुआ, है ना। तो यहाँ तो इस स्थिति और ज़्यादा बुरी थी भाई कि लागू करने के लिए जो चीज़ चाहिए वो चीज़ हमारे पास थी ही नहीं। तो इसका मतलब ये है कि हमने आ, देखा भी होगा यूपीएससी वगैरह जैसे क्वेश्चन मेंस में पूछा गया था कि 1919 के अधिनियम में एक हाथ से जो चीज़ भारतीयों को दी गई थी दूसरे हाथ से वो ले ली गई थी। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये एक तरीके की आलोचना है इसकी, ठीक है। अब हम आगे चलते हैं। यहाँ पे हमने क्या समझा, द्वैध शासन समझा। द्वैध शासन हमने क्या देखा कि संपूर्ण विषय को दो भागों में बांट दिया गया, दो बांटों भागों में बांटा गया, एक केंद्रीय विषय और दूसरा प्रांतीय, है ना। तो केंद्रीय विषय तो ठीक है, वो केंद्र का पूरा अधिकार था। प्रांतीय विषयों को भी, प्रांतीय सूची को भी दो भागों में बांट दिया गया, एक आरक्षित विषय और दूसरा हस्तांतरित विषय। आरक्षित विषय में राजस्व, न्याय, वित्त, पुलिस जैसे जो है क्या महत्वपूर्ण विषय रखे गए और हस्तांतरित विषय में स्थानीय स्वशासन, शिक्षा, कृषि, स्वास्थ्य जैसे विषय रखे गए जो भारतीयों के लिए स्थानीय जो उनकी वास्तविकताएँ थी, ज़रूरतें थी, उनको पूरा करने के लिए थी। अब यहाँ पर हमने ये देखा कि इन इन सभी चीज़ों पे क्या था अधिकार, यानी हस्तांतरित विषय पर अधिकार जो था भारतीय मंत्रिमंडल का था, है ना, और आरक्षित विषय पर गवर्नर जनरल की परिषद का था, है ना। तो यहाँ पे हमने ये देखा कि अगर हम ये इस पर कोई कानून बनाते हैं, इस पर कोई नीति बनाते हैं, तो इसको लागू करने के लिए, उसको वास्तविकता प्रदान करने के लिए जिस स्रोत की ज़रूरत है, रिसोर्स की ज़रूरत है, वो आरक्षित विषय में है, जिस पर कि गवर्नर और गवर्नर की परिषद का पूरा अधिकार था। तो ये चीज़ जो है कहीं ना कहीं क्या था, कहीं से भी वो एक ये ऐसा नहीं दिखाई पड़ रहा है कि तार्किक बंटवारा है विषयों का, है ना। तो एक हाथ से जो दिया गया दूसरे हाथ से ले लिया गया, ऐसा कहा जा सकता है इसके बारे में। तो ये क्या है आपका द्वैत शासन है। चलिए अब हम आगे चलते हैं।
अगला पॉइंट जो है वो ये है कि इस अधिनियम के द्वारा जो भारत में लोक सेवा आयोग के गठन का प्रावधान किया गया। अब ये चीज़ समझने वाली बात है कि भारत में या फिर जितने भी जो ब्रिटिश जो एम्पायर के अंतर्गत आने वाले जो राज्य थे, सभी जगह जो है लोक सेवकों की भर्ती ब्रिटेन से की जाती थी। तो ब्रिटेन से की जाती थी तो कहीं से भी क्या है बेहतर नहीं है, क्योंकि जो स्थानीय स्तर पर जो ज़रूर वास्तविकताएँ होती हैं उसके अकॉर्डिंग जो भी निर्णय करना होता है, उसके अकॉर्डिंग जो भी कार्य करना होता है, तो उसके लिए स्थानीय वास्तविकताओं का ज्ञान होना बहुत ज़रूरी है, उस परिस्थिति को समझना बहुत ज़रूरी है। तो ये चीज़ें जो हैं अंग्रेज भी समझ रहे थे। दूसरी बात यह है कि लोक सेवा के लोक सेवकों का जो है भारतीयकरण, लोक सेवा आयोग का भारतीयकरण की मांग जो है भारतीयों के द्वारा भी रखी जा रही थी। तो इसी संदर्भ में हम देखते क्या है कि 1919 के अधिनियम में प्रावधान किया गया कि लोक सेवा आयोग का गठन किया जाएगा। लोक सेवा आयोग के गठन के संदर्भ में ही इसी आधार पर इसी अधिनियम के लिए क्या किया गया, ली कमीशन का गठन किया गया। और ली कमीशन की सिफारिशों के आधार पर क्या किया गया, उन्नीस सौ उन्नीस, उन्नीस सौ, सॉरी, उन्नीस सौ छब्बीस में लोक सेवा आयोग का गठन किया गया। ठीक है, यहाँ तक। फिर उसके बाद हम आगे चलते हैं। अब इसी अधिनियम, चूँकि हम संवैधानिक विकास के एक अधिनियम को हम पढ़ रहे हैं, तो हम ये देख सकते हैं कि स्थानीय सॉरी जो संवैधानिक विकास है, संवैधानिक विकास के लिए हम देखते हैं क्या कि एक महत्वपूर्ण पड़ाव पड़ाव के रूप में हमारे सामने ये अधिनियम आता है। और इसमें एक महत्वपूर्ण पॉइंट ये भी है कि प्रथम बार केंद्रीय बजट से अलग राज्य विधानसभाओं को अपना बजट स्वयं बनाने का क्या किया गया, उसके लिए अधिकृत कर दिया गया। तो मतलब ये हुआ कि कहीं ना कहीं एक तरीके से प्रांत में वित्तीय स्वायत्तता भी देने की बात की गई। मतलब अगर हम अपना बजट खुद से बनाएंगे, हमको पता है कि हमारी क्या ज़रूरतें हैं, हमको पता है कि हमारी क्या चुनौतियां हैं, हमको पता है कि कोई भी चीज़ लागू करने के दौरान किस किस तरीके के जो है समस्याएं, रिसोर्सेज की समस्याएं आ सकती हैं। तो बजट अगर हम खुद बना रहे हैं तो ये ज़्यादा वास्तविक होगा कि हम अपनी स्थानीय वास्तविकताओं के आधार पर नीतियाँ बना रहे हैं और उसको अधिकतम जो है सफल होने के लिए इसको देख सकते हैं। और इसके लिए महत्वपूर्ण चीज़ क्या हुई भाई, इसके लिए महत्वपूर्ण चीज़ ये हुई कि राज्यों को बजट अपना स्वयं बनाने के लिए अधिकृत कर दिया गया। मतलब एक तरीके से एक वित्तीय स्वायत्तता की ओर कदम बढ़ाते हुए नजर आ रहा है। आज के संदर्भ में अगर देखें तो आज आप देखते क्या है कि केंद्र के स्तर पर एक बजट बनता है और राज्यों को भी अपना अपना बजट बनाने के पूरा तरीके से अधिकार होता है, है ना। तो हम ये चीज़ जो है इसका जो एक झलक जो है हम यहाँ भी देख सकते हैं, इस अधिनियम में भी देख सकते हैं। ठीक है, फिर चलते हैं हम लखनऊ समझौते में एक मांग रखी गई थी। लखनऊ समझौते में एक मांग ये रखी गई थी कि जो भारत सचिव है उस भारत सचिव का वेतन जो है वो ब्रिटेन से देना चाहिए, ब्रिटिश सरकार को देना चाहिए, ना कि उसको भारत पर भारित किया जाना चाहिए। जेन्युइन मांग थी, है ना। तो इसके लिए जो है अंग्रेज़ों ने ये तर्क दिया कि वास्तव में जो हमारा जो भारत सचिव है वो क्या करता है, भारत के लिए एक एजेंसी वर्क भी करता है और पॉलिटिकल और एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क भी करता है। मतलब ये हुआ कि अगर हम कहते हैं क्या, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट की बात करें हम, एक काम जो था उसका पॉलिटिकल और एडमिनिस्ट्रेटिव, पॉलिटिकल और एडमिनिस्ट्रेटिव मतलब राजनीतिक और प्रशासनिक कार्य था। और दूसरा जो कार्य था वो क्या था, अभिकरणी यानी एजेंसी वर्क। एजेंसी वर्क मतलब एक एम्बेसी समझते हैं ना, राजदूत है ना, तो उस तरीके की चीज़ें जो एम्बेसी वगैरह होती है ना, वो सारे कार्य जो होते हैं एजेंसी वर्क होते हैं। जैसे भारत के राजदूत जो होते हैं विभिन्न देशों में होते हैं ना, उसी तरीके से क्या है कि जो भारत सचिव था भारत के राजदूत के रूप में क्या करता था, ब्रिटेन में बैठ के काम करता था, है ना। तो ये दो वर्क हो गया। तो अब यहाँ महत्वपूर्ण चीज़ जो हुई वो ये हुई कि अंग्रेजों ने जो लखनऊ समझौता में जो एक मांग रखी गई थी वो मांग इस तरीके से थी कि जो भारत सचिव है उसका वेतन ब्रिटिश सरकार को देना चाहिए, ब्रिटेन से देना चाहिए, ना कि भारत से, है ना। तो यहाँ पे इस मांग को एड्रेस करते हुए उन्होंने क्या किया भाई, उन्होंने ये किया कि ये आप देख रहे हैं, है ना, तो यहाँ पे जो पॉलिटिकल और एडमिनिस्ट्रेटिव वर्ग था इस काम तक क्या किया गया, भारत सचिव को सीमित कर दिया गया, ठीक है, ठीक है। भारत सचिव का जो कार्य था वो अब पॉलिटिकल और एडमिनिस्ट्रेटिव, एडमिनिस्ट्रेटिव और एजेंसी ये दो थे, उसमें से भारत सचिव का जो कार्य था वो यहाँ तक ही सिर्फ सीमित कर दिया गया। और एजेंसी वर्क के लिए यानी जो एम्बेसी वाला जो काम था उस काम के लिए क्या किया गया, ब्रिटेन में एक, एक हाई कमिश्नर ऑफिस अलग से उसका क्या किया गया, प्रावधान किया गया, गठन किया गया, है ना। अब ये कोशिश किया गया कि ये जो है इसका जो वेतन भत्ता था वो ब्रिटेन से दिया जाने लगा और एजेंसी वर्क के लिए जो उच्च आयोग का जो गठन किया गया था वहाँ पे हाई कमिश्नर का गठन किया गया था, उसका वेतन भत्ता जो है क्या किया गया, भारत पर भारित किया गया। मतलब कहीं ना कहीं हम क्या देख रहे हैं कि लखनऊ समझौता हुआ, लखनऊ समझौते में कुछ मांगें रखी गई थी, उसको भी क्या किया गया, एड्रेस किया गया अंग्रेज सरकार के द्वारा। और यहाँ पे जो भारत सचिव जो है उसके कार्यों में क्या किया गया, बड़ा बदलाव किया गया। भारत सचिव के कार्य को क्या किया गया, दो भागों में जो था उसमें जो पॉलिटिकल और एडमिनिस्ट्रेटिव जो वर्ग था वहाँ तक भारत सचिव को क्या किया गया, सीमित किया गया और उसका वेतन जो है वो ब्रिटेन सरकार द्वारा दिया जाने लगा। और दूसरा जो है जो इसका एजेंसी वर्ग था, अभिकरणी जो कार्य था, उसके लिए अलग से वहाँ पे एक हाई कमिश्नर ऑफिस गठन किया गया और उसका जो वेतन भत्ता था वो क्या किया गया, भारत पर उसको भारित किया गया, ठीक है। तो ये एक बड़ा बदलाव दिखाई पड़ता है। अगले पॉइंट की बात अगर हम करते हैं तो अगले पॉइंट में हम ये देखते हैं कि जो देशी रियासतें थीं, देशी रियासतों की भलाई के लिए उनके जो विवाद हैं, जो उनके अपने बातें हैं, उसके निपटारे के लिए क्या किया गया, एक नरेश मंडल की स्थापना का प्रावधान किया गया। नरेश मंडल की स्थापना का प्रावधान किया गया और ये जो है नरेश मंडल जो होता था इसकी स्थापना दिल्ली में की गई, दिल्ली में प्रथम बार की गई। और दिल्ली में जब किया गया तो यहाँ ध्यान रखने वाली बात यह है कि जो इसका अध्यक्ष होता था हमेशा कोई ना जो भी उस समय वायसराय होता था वो उसका अध्यक्ष होता था।
और ये कहा जाए कि उसका जो प्रथम चांसलर की बात अगर करें हम तो वो राजा जो बीकानेर के रियासत के जो राजा थे, राजा गंगा सिंह, उनको वो जो है इसके पहले क्या हुए, चांसलर हुए, ठीक है। साथ ही साथ ध्यान रखने वाली बात यह है कि इसमें जो कहा गया वो ये कहा गया कि ये अधिनियम जब लागू हो जाएगा, इसके 10 वर्षों पश्चात इसकी रिव्यू के लिए, इसकी समीक्षा के लिए एक समिति का गठन किया जाएगा, है ना। इसी समिति को ही आप क्या कह सकते हैं कि जैसे मान लीजिए क्या है कि आपने देखा कि 1927 में साइमन कमीशन आया, है ना। साइमन कमीशन आया तो साइमन कमीशन जो आया वो वास्तव में उन्नीस सौ उनतीस में आना चाहिए था, लेकिन ये क्या हुआ उन्नीस सौ सत्ताईस में ही आ गया, है ना। उस समय की परिस्थितियाँ कुछ इस तरीके से थीं जिसकी वजह से साइमन कमीशन जो है दो साल पहले ही गठित कर दिया गया। इसके बारे में बाद में देखा जाएगा, लेकिन ये जो चीज़ें आपने जो देखी हैं ये क्या है आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। इसमें से किसी भी प्रकार का प्रश्न पूछा जा सकता है। जैसे मान लीजिए क्या है कि नरेश मंडल के स्थापना का प्रावधान किस अधिनियम से किया गया है ना, प्रथम जो है वो कौन उसके चांसलर हुए, है ना, नरेश मंडल का अध्यक्ष कौन होता था, है ना। ये सब सारे क्वेश्चन जो है यहाँ से आपको मिल जाएंगे। इसके साथ ही साथ ये भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि भारत सचिव का जो कार्यों का बंटवारा किस अधिनियम के द्वारा किया गया है ना, या फिर ये कहा जाए कि जो हाई कमिश्नर ऑफिस है उसका जो है वो उसका वेतन भत्ता जो है वो किस पर भारित था, इस टाइप के क्वेश्चन भी बन सकते हैं, है ना। और भी क्वेश्चन इसमें प्री के बन सकते हैं, जैसे मान लीजिए क्या है प्रांतों में द्वैत शासन की जो स्थापना थी इसकी अवधारणा की अगर हम बात करें तो इसका प्रणेता कौन था, तो लियोनिस कार्टिस था, है ना। इसके अलावा जो है लोक सेवा आयोग के बात में बारे में बात करें तो उन्नीस सौ छब्बीस में पहला इसका जो गठन केंद्रीय लोक सेवा आयोग का किया गया, ये किस समिति की सिफारिश पर किया गया, तो ली कमीशन, है ना। साथ ही साथ ये भी ध्यान रखने वाली बात है कि जैसे लोक सेवा आयोग जो ब्रिटेन में जब तक था तो उसमें एक क्वेश्चन मैं आपको थोड़ा सा एडिशनल बता रहा हूँ कि जब लोक सेवा आयोग जो था उस समय भारत में नहीं गठन हुआ था, उस समय जो है ब्रिटेन में ही था। उसके प्रथम जो भारतीय सदस्य की बात किया जाए तो वो क्या थे, गोपाल कृष्ण गोखले थे, है ना। इस टाइप के क्वेश्चन भी बन सकता है। इसके अलावा आपके प्री में क्वेश्चन आया है कि प्रांतों में जो इलेक्शन हुआ वो उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम के तहत कब ला आखिरी कब हुआ, है ना, तो वो उन्नीस सौ पैंतालीस तक हुआ था, उन्नीस सौ पैंतालीस में आखिरी बार हुआ था। इस टाइप के क्वेश्चन जो है उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम से बनते हैं और इस आ, सारी चीज़ों को समझने के बाद आपको बहुत अच्छे तरीके से दिमाग में सारी चीज़ें बैठा लेना है, समझ के पढ़ना है, ताकि जो है आप जो है उसको बेहतर तरीके से अपने आंसर को वहाँ बता सकें, ठीक है। बाद में हम इसके क्वेश्चन और भी देखेंगे जिससे क्या है कि आपका जो अवधारणा है, जो आपका कॉन्सेप्ट है और आपके जो इन्फॉर्मेशन है वो सारी चीज़ें और बेहतर होंगी, ठीक है। चलिए अब हम आगे चलते हैं।
हम आ जाते हैं अब 1935 के अधिनियम में। 1935 का अधिनियम भारतीय संवैधानिक विकास के अगर जो एक जो क्रम चला, अगर उसकी बात करें हम तो 1935 का अधिनियम एक महत्वपूर्ण स्थिति को दर्शाता है। हम ये देखते हैं कि हमारा जो संविधान है उसका मैक्सिमम जो पार्ट है वो क्या है, हमने 1935 के अधिनियम से ही लिया हुआ है। आप समझेंगे इसको तो बहुत सारी चीज़ समझ में आ जाएगी। लेकिन ये भी ध्यान में रखना है कि चूँकि ये क्या है, विदेशी शासक थे, तो विदेशी शासक थे तो उनकी कोशिश हमेशा किस बात की रहेगी भाई, उनकी कोशिश हमेशा इस बात की रहेगी कि उनका शासन जो है वो उत्तरजीवी बना रहे, हमेशा मजबूत बना रहे, उसको किसी प्रकार की कोई चुनौती ना मिले। लेकिन 1935 के अधिनियम की अगर हम बात करते हैं तो 1935 का अधिनियम जो है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है और ये कहा जाता है कि ये उत्तरदायी सरकार का जो स्थापना थी, गठन था, उसमें क्या है, एक मील का पत्थर साबित हुआ। उसी तरीके से यूपीएससी मेंस में क्वेश्चन आया हुआ है कि हम 1935 के अधिनियम से एक ऐसी अवस्था तक पहुंच चुके हैं जहां से वापस नहीं लौटा जा सकता है। बिल्कुल नहीं लौटा जा सकता था, क्योंकि अगर आपको क्या है कोई अच्छी चीज़ मिल गई है तो उसके बाद अब जैसे मान लीजिए आप अच्छे बेड पर सो रहे हैं, तो अच्छे बेड पर सो रहे हैं तो उसके बाद आपको क्या है ज़मीन पर सुलाने सुलाया जाएगा तो आप तो उसका विरोध करेंगे ही करेंगे ना। और चूँकि उस समय तक की अगर बात करें तो भारत में क्या है एक राष्ट्रवाद की भावना बहुत ज़्यादा ऊंचाई तक पहुंच चुकी थी, एक स्तर को प्राप्त कर चुकी थी, लोगों में जागरूकता की भावना ज़बरदस्त तरीके, कांग्रेस भी अपने क्या है एक पूरा एकदम परिपक्व अवस्था में सामने आ चुकी थी, और भी संगठन जो थे वो क्या कर रहे थे, वो एक प्रकार से अंग्रेज सत्ता को चुनौती दे रहे थे, है ना। तो ये सब चीज़ समझने वाली बात है। अब हम लोग चलते हैं क्या कि भारत शासन अधिनियम 1935, तो थोड़ा सा इसकी पृष्ठभूमि के बारे में बात कर लेते हैं, है ना। तो पृष्ठभूमि के बारे में ये बात कर सकते हैं कि 1919 का अधिनियम की रिव्यू के लिए, समीक्षा के लिए साइमन कमीशन आया। साइमन कमीशन जब आया तो उसने क्या किया, एक रिपोर्ट तैयार किया। अब चूंकि क्या था, साइमन कमीशन की हम बात करते हैं तो इसका लगातार विरोध हो रहा था। विरोध कुछ इस तरीके से हो रहा था कि उसमें एक भी सदस्य भारतीय नहीं है, भारतीयों के लिए आप क्या है कानून लेकर के आए हैं और उसकी समीक्षा कर रहे हैं। और समीक्षा कौन कर रहा है, जो वहाँ से लोग आए हैं, ब्रिटेन से आए हैं, उनको यहाँ की स्थानीय वास्तविकताओं का कोई ज्ञान ही नहीं, कोई समझ ही नहीं है, और इसमें एक भी भारतीय सदस्य शामिल नहीं किया गया था। तो अब ये किस प्रकार की समीक्षा होगी आप खुद समझ सकते हैं, है ना। लेकिन ये बात हमेशा याद रखिएगा कि ये विदेशी सरकार थी, इसको अंडरस्टूड मानना है। इस आधार पर जो उन्होंने किया है, इस आधार पर आपको कोई भी गुस्सा जैसी चीज़ नहीं होना है, कोई भी आ, मतलब नफ़रत वाली चीज़ लेकर के नहीं आना है ना। क्योंकि कहीं ना कहीं हमारी जो संस्कृति में जो वसुधैव कुटुम्बकम, हमारे संविधान में विश्व शांति की बात जो की गई है, तो वो चीज़ें जो है क्या हो जाएंगी, कहीं ना कहीं उसको नुकसान पहुँचेगा, क्षति पहुँचेगी अगर हम इस इस तरीके के इतिहास से प्रभावित होकर के आज के दौर में हम जो है अपने विकास की बातें सोच कर बदला लेने के बाद सोचने लगे, है ना। तो ये सब चीज़ें आपके दिल दिमाग में बिल्कुल नहीं आना चाहिए। प्रशासनिक अधिकारी, बेहतरीन प्रशासनिक अधिकारी बनने के लिए आपको ये सब चीज़ों को अपने दिल और दिमाग में बैठा कर रखना है, ठीक है। चलिए इन बातों को समझते हुए हम आगे बढ़ते हैं। तो साइमन कमीशन जब आया है 1927 में, तो उसने क्या किया, उसने एक रिपोर्ट तैयार की, है ना। रिपोर्ट जो तैयार की है उसमें जो चीज़ें दी गई हैं उसका प्रभाव आपको भारत शासन अधिनियम में दिखाई पड़ेगा। वो क्या क्या होगा हम उस पर चर्चा करेंगे। साथ ही साथ जब भारतीयों के द्वारा विरोध किया जा रहा था तो ब्रिटिश सरकार के द्वारा भारतीयों को चुनौती दी गई। वो चुनौती क्या थी भाई कि भारतीय अगर इतना ही सक्षम हैं तो अपने लिए खुद से एक संविधान बना करके दिखा लें, अगर वो बहुत बेहतर होगा, जिसमें सभी का क्या होगा, सहमति होगी, उसमें किसी का विरोध नहीं होगा, सभी उससे जितने भी भारत भारत में जितने भी लोग रहते हैं, जितने भी समुदाय हैं, सभी अगर उससे संतुष्ट हैं तो हम क्या करेंगे, उसको एक्सेप्ट करेंगे, है ना। तो ये चुनौती दी गई अंग्रेज सरकार के द्वारा। इसी संदर्भ में ही क्या किया गया, मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता में नेहरू कमेटी, नेहरू समिति या कमेटी, नेहरू समिति का गठन किया गया। नेहरू समिति में क्या किया गया, उसमें भी भारत के संदर्भ में विभिन्न चीज़ों को देखा गया और एक रिपोर्ट जो है यहाँ की ज़रूरत के हिसाब से एक रिपोर्ट तैयार की गई, है ना। इसका भी रोल क्या है आपको इसमें दिखाई पड़ेगा। इसके साथ ही साथ साइमन कमीशन पे क्या है एक चर्चा करने के लिए, और इसके लिए क्या है, आपने देखा होगा कि ब्रिटेन में गोलमेज सम्मेलन का 3 गोलमेज सम्मेलन हुए थे 1930 से लेकर 32 तक। वो गोलमेज सम्मेलन भी क्या हुआ, इसके आ, मतलब इस भारत शासन अधिनियम को एक मूर्त रूप प्रदान करने में या कहा जाए कि इसके बनने में एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा किया, है ना। तो ये क्या है आपकी पृष्ठभूमि वाली चीज़ें हैं और उस समय की तात्कालिक जो भारत की परिस्थितियाँ थी उसको भी आपको दिमाग में रखना है और उसके बाद फिर हम क्या करते हैं, इसको पढ़ने की कोशिश करते हैं, समझने की कोशिश करते हैं, है ना। तो ये कहा जा सकता है कि ये अधिनियम जो है भारत में पूर्ण उत्तरदायी सरकार की स्थापना में एक मील का पत्थर साबित हुआ, ठीक है। ये चीज़। दूसरी चीज़ जो है इसमें ये कहा जा सकता है कि एक विस्तृत दस्तावेज था, इसमें 321 धाराएं थीं, 10 अनुसूचियां थीं। मतलब ये है कि इसका जो मैक्सिमम पार्ट है वो क्या किया गया आज आपके संविधान में देखने को मिलता है, है ना। चूँकि ये क्या है, आज का संविधान जो है वो क्या है, वो धीरे धीरे उसका विकास हुआ है, है ना। ये विकास के क्या है, पड़ाव हैं, है ना। तो उसमें एक महत्वपूर्ण पड़ाव जो था वो भारत शासन अधिनियम 1935 था, ठीक है। अब इसकी मुख्य विशेषताओं के बारे में बात करते हैं तो जैसे हमने देखा 1919 के अधिनियम के द्वारा क्या किया गया था, प्रांतों में द्वैध शासन का स्थापना किया गया था। तो साइमन कमीशन में इस बात को कहा गया कि प्रांतों में द्वैध शासन को समाप्त कर दिया जाए और केंद्र में उसको क्या किया जाए, लागू किया जाए। तो यहाँ पे यही किया गया कि प्रांतों में द्वैध शासन को क्या किया गया, समाप्त कर दिया गया और प्रांतों में एक उत्तरदायी सरकार की स्थापना का प्रावधान किया गया और केंद्र में क्या किया गया, द्वैध शासन का प्रारंभ किया गया। तो केंद्र में द्वैध शासन का प्रारंभ किया, इसका मतलब यहाँ भी वही चीज़ें होंगी। यहाँ भी दो विषय के बारे में हम बात कर सकते हैं, एक था आरक्षित और दूसरा जो था वो क्या था, आरक्षित, और दूसरा जो है हस्तांतरित।
हस्तांतरित। यहाँ भी वही गवर्नर जनरल अपनी परिषद के माध्यम से आरक्षित विषयों पे क्या करता था, सारे नीतियाँ कानून बनाता था, और दूसरा जो था वो भारतीय मंत्रियों के साथ, भारतीय मंत्रिमंडल के साथ हस्तांतरित विषयों के साथ, उसी तरीके से विषयों को बंटवारा किया गया था। ये हम पहले समझ चुके हैं, ठीक है। तो हम क्या देख रहे हैं पहला पॉइंट कि प्रांतों में, चूंकि यहाँ पे साइमन कमीशन की रिपोर्ट थी, तो साइमन कमीशन की रिपोर्ट में इस बात की अनुशंसा की गई थी कि प्रांतों में द्वैत शासन समाप्त कर दिया जाए, प्रांतों में द्वैत शासन समाप्त करके उसको केंद्र में लागू कर दिया जाए। अब प्रांतों में क्या हो गया भाई, एक उत्तरदायी सरकार की हो स्थापना हो गई और केंद्र में क्या किया गया, द्वैत शासन की स्थापना की गई। उसी तरीके से आरक्षित विषय हस्तांतरित विषय किया गया, इस पर वायसराय और उसकी कार्यकारिणी का अधिकार था, इस पर भारतीय मंत्रियों का वायसराय के साथ मिलकर काम करना था, ठीक है। अब यहाँ पे महत्वपूर्ण चीज़ जो है वो क्या है, तीसरा पॉइंट है वो ये है कि इस अधिनियम में ये प्रावधान किया गया था कि एक अखिल भारतीय संघ की स्थापना की जाएगी। समझिएगा इस चीज़ को, अखिल भारतीय संघ की स्थापना की जाएगी तो अखिल भारतीय संघ की स्थापना में ब्रिटिश भारत होगा और ब्रिटिश भारत के साथ देशी रियासतें भी होंगी, है ना। तो यहाँ पे अखिल भारतीय संघ की स्थापना की बात की गई और उसमें कहा गया कि इसमें ब्रिटिश भारत और देशी रियासतों के साथ मिलकर अखिल भारतीय संघ की स्थापना की गई, लेकिन की जाएगी। लेकिन साथ ही साथ इसमें शर्त भी ये भी रख दिया गया कि आप जो है ये जो स्थापना की जाएगी अखिल भारतीय संघ की, उसमें अगर देशी रियासतें या किसी को भी कोई आपत्ति है तो इसका मतलब ये है कि वो स्थापना नहीं हो पाएगी। मतलब इसमें ये कहा गया कि सबकी सहमति ज़रूरी है, सभी सहमत होंगे तभी क्या किया जाएगा, अखिल भारतीय संघ की स्थापना की जाएगी। तो मतलब कहीं ना कहीं आप इस बात को समझ सकते हैं कि भले वो हमारे देश के लोग हैं, देशी रियासतों के लोग जो हैं, लेकिन उसके राजा तो राजा हैं भाई, सत्ता है, है ना। कौन अपनी सत्ता छोड़ना चाहेगा, है ना। वो कभी नहीं चाहेंगे कि वो अखिल भारतीय संघ में शामिल हो जाएं और अपनी सत्ता जो है उसको त्याग कर दें, है ना। तो ऐसा बिल्कुल भी स्वाभाविक नहीं है। अब आप इस बात से ये भी समझ सकते हैं कि जब भारतीय राजा जो है भारतीय अखिल भारतीय संघ की स्थापना के लिए राज़ी नहीं हो रहे हैं, क्यों? क्योंकि उनकी सत्ता उनसे छीन जाएगी, उनके अधिकार कम हो जाएंगे, उनके जो विशेषाधिकार है वो ख़त्म हो जाएंगे। तो अब आप एक विदेशी सत्ता से कैसे उम्मीद कर सकते हैं, सीधी सी बात है। तो अगर आज के दौर में अगर देखा जाए तो आप विदेशी बहुत सारी ऐसी फिल्में हैं, बहुत सारी ऐसी जगह पे बातें होती हैं, अंग्रेज़ों ने हमारे पर शासन किया है और कहीं कोई टूरिस्ट दिख गया तो मैंने देखा है कि कुछ लोग गाली देना भी शुरू कर देते हैं, है ना भाई। तो यहाँ से ये बात समझिए कि जब देशी लोग जो है, देशी रियासतों के लोग, वो तो भारतीय थे ना, जब वो अपनी सत्ता नहीं छोड़ना चाह रहे थे तो ये विदेशी सरकार से आप कैसे उम्मीद कर सकते हैं। और उस समय जो गलतियाँ की गई हैं उसका खामियाजा आज आप किसी और से ना लें, उसका बदला किसी और से आज ना लें, है ना। तो ये कहीं से भी तार्किक भी नहीं है, मानवता के विरुद्ध भी है, और आपकी जो एक पर्सनालिटी जो डेवलप हो रही है ना अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन, उसके भी बिल्कुल विरुद्ध जाती है। इसलिए बहुत संभालिए, बहुत ही आ, संकट का समय चल रहा है, बहुत ही ज़्यादा संकट का ये समय इस तरीके से है कि लोग जो है त्वरित न्याय पे आ गए हैं। मतलब ये आपने सुना होगा कि वो हिंसा और ये सारी चीज़ें जो हैं लोग जो है ज़्यादा करने लगे हैं, कुछ भी हो रहा है तुरंत लोग मार दे रहे हैं, पीट पीट के मार दे रहे हैं, ये कर दे रहे हो। भाई उसके लिए कानून बना हुआ है, हमारे पास न्यायपालिका है, पुलिस व्यवस्था है, तो इसका मतलब ये है कि कोशिश ये रहनी चाहिए कि जो सिस्टम बना उसके अकॉर्डिंग ही सारी चीज़ें चीज़ें चले, है ना। और वैसी चीज़ नहीं है त्वरित न्याय की बात अगर करें आप तुरंत मार करके ही उसको ख़त्म कर देना चाहते हैं, बदला ले लेना चाहते हैं, तो जाहिर सी बात है कि फिर आपके साथ क्या हो रहा है, आप भी क्या हो रहे हैं, कहीं ना कहीं बिल्कुल आप एक तरीके से मानवता के विरुद्ध होते जा रहे हैं। तो अब ये बताइए कि पर्सनालिटी जब बनना है आपका तो वो मानवता के अनुसार होना चाहिए या मानवता के विरुद्ध होना चाहिए, है ना। तो मानवता के विरुद्ध मत जाइए, बदला, नफरत, ये सारी चीज़ें आपको प्रशासनिक अधिकारी बनने से दूर करते जाएंगे, याद रखिएगा इस चीज़ को। आपको अपराधी बनाने की ओर ले जाएंगी लेकिन प्रशासनिक अधिकारी से बहुत ज़्यादा दूर करते जाएंगे, है ना। तो ऐसी गलतियाँ नहीं करना है, पढ़ना है, समझना है, जो वास्तविकता उस समय की है, उस समय की जो परिस्थितियाँ उसके अकॉर्डिंग ही चीज़ों को समझिए। अब उस तरीके उस समय की चीज़ों को आज के संदर्भ में आप अगर क्या करेंगे, एनालिसिस करेंगे, उसका जो है कंपैरिजन करेंगे, तो इसका मतलब ये है कि खून तो खौलेगा ही फिर आपका, है ना। तो खून खौलाने वाली बात नहीं, एकदम यहाँ पे जो चीज़ें अंडरस्टूड है उसको उसी तरीके से लेके चलिए। चलिए हम आगे चलते हैं। तो यहाँ पे हमने क्या देखा, यहाँ पे हमने देखा कि अखिल भारतीय संघ की स्थापना की बात की जा रही है, लेकिन उसमें शर्त ये भी रख दिया गया है कि जो भी उसमें जो हैं स्टेक होल्डर्स हैं वो सभी की क्या होनी चाहिए, उसमें सहमति होनी चाहिए, जो कि कहीं से भी पॉसिबल नहीं था, संभव नहीं था। और अल्टीमेटली हम यही देखते हैं कि कभी भी हमारे देश में इस शासन अधिनियम के तहत जो है अखिल भारतीय संघ की स्थापना नहीं हो पाई। ठीक, अब ये अखिल भारतीय संघ की स्थापना नहीं हो पाई भले ही, लेकिन इसके लिए क्या किया गया कि भाई संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची बनाया गया है ना। संघ सूची में क्या है, केंद्र के सारे संघ के विषय इसमें होंगे। राज्य सूची की बात करें तो राज्य सूची, राज्य की सारी बातें इसमें होंगे, राज्य के विषय इसमें शामिल होंगे। समवर्ती सूची कुछ ऐसे विषय होंगे जो केंद्र और राज्य दोनों उस पर क्या बनाएंगे, कानून बनाएंगे, है ना। एक महत्वपूर्ण चीज़ है अवशिष्ट शक्ति की बात किया जाए, ये तय नहीं हो पा रहा था कि अवशिष्ट शक्ति किसको दिया जाए, है ना, केंद्र के पास हो कि राज्यों के पास हो, है ना। तो यहाँ पे जो किया गया वो ये किया गया कि अवशिष्ट शक्तियाँ, अवशिष्ट शक्तियाँ मतलब समझते हैं, अवशिष्ट शक्ति का मतलब होता है वो विषय, मतलब भाई दुनिया चल रही है ना, बहुत सारी नई नई चीज़ें पैदा हो रही हैं, नए नए विषय पैदा हो रहे हैं, नए नए प्रकार की समस्याएं पैदा हो रही हैं। तो अब ऐसे विषय भी आपके सामने अचानक आ सकते हैं जो न न संघ सूची में है, न राज्य सूची में है, न ही समवर्ती सूची में है। तो ऐसे विषय जो तीनों सूचियों में नहीं है वो क्या कहलाएंगे, अवशिष्ट विषय कहलाएंगे। और ये अवशिष्ट विषय के पे, के ऊपर कानून बनाने का अधिकार जो है वो क्या किया गया, वायसराय को दे दिया गया, वायसराय में निहित कर दिया गया। ठीक है, तो यहाँ तक आगे चलते हैं। अब जैसे आज आप देखते हैं कि कुछ राज्य हैं, कुछ राज्य हैं जैसे यूपी को ही मान लीजिए, बिहार को मान लीजिए, है ना, मध्य प्रदेश को मान लीजिए, तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे द्विसदनीय व्यवस्था है प्रांतीय स्तर पर, है ना, राज्य के स्तर पर दो द्विसदनीय व्यवस्था है, एक विधानसभा है और एक दूसरा जो है विधान परिषद है ना। तो इस तरीके की चीज़ें जो है आज की बात आप देख रहे हैं, लेकिन ये चीज़ें जो है कहाँ हम देखते हैं 1935 के अधिनियम में भी देख सकते हैं। उसमें क्या किया है, जो ग्यारह राज्य थे उसमें से छः राज्य जैसे बंगाल है, बम्बई है, मद्रास है, बिहार है, संयुक्त प्रांत है, असम है, इसमें क्या किया गया, द्विसदनीय व्यवस्था की गई। द्विसदनीय व्यवस्था का मतलब क्या हुआ, एक विधानसभा है और दूसरा विधान परिषद है। कोई भी कानून जो पारित होगा वो दोनों जगह से पारित होना अनिवार्य किया गया है ना। तो इस तरीके से क्या है, अगर ऐसा किया गया है तो द्विसदनीय व्यवस्था की बात की गई है, तो इसका मतलब कहीं ना कहीं क्या हुआ, कोई भी कानून पास होने से होने के, के संदर्भ में देखें तो उस पर जो है क्या हुआ कि वो एक आ, कहना चाहिए कि एक ज़्यादा जो भारतीयों का प्रभाव है, है ना, इसको दो रूप में देख सकते हैं कि कानून पास होने के लिए क्या है, एक बाधा के रूप में भी है, क्योंकि एक सदन से पारित हुआ फिर दूसरे सदन में जा रहा है, हमको किसी तत्काल किसी चीज़ की ज़रूरत है, किसी चीज़ को लागू करना है, किसी कानून को लागू करना है, नीति को लागू करना है, तो वहाँ दोनों सदनों की जो प्रक्रिया है, लंबा वक्त है, उसमें क्या होता है, बहुत ज़्यादा समय जो है वो चला जाता है। तो इसको एक बाधा के रूप में भी लोग देखते हैं, है ना। बहुत ज़्यादा आज जो जितनी जगह पर द्विसदनीय व्यवस्था है वहाँ पर कई जगह पर ये कहा जाता है कि इसको हटाया जाए, फालतू का एक बाधा है, है ना, इस रूप में भी देख सकते हैं। दूसरा ये भी देख सकते हैं कि कहीं ना कहीं क्या है, चूँकि हम लोकतंत्र की बात करते हैं तो लोकतंत्र जो है वो क्या है, सरकार को एक उत्तरदायी बनाए रखने के लिए, है ना, आ, क्या करता है, विभिन्न प्रकार की व्यवस्था बनाता है। उसी व्यवस्था के तहत हम क्या देख सकते हैं, विधान परिषद यानी दूसरी दू, दूसरा जो सदन प्रांतों के स्तर पर बनाया गया है उसको हम देख सकते हैं। अर्थात वहाँ पे तो आपको क्या होगा, विधानसभा में जिसकी भी सरकार होगी उसका बहुमत होगा, है ना, तो वहाँ जब बहुत ज़्यादा उसका बहुमत है तो कोई भी कानून वो क्या कर सकता है, आराम से पारित कर सकता है, है ना। लेकिन जब विधान परिषद भी है और इसकी व्यवस्था ये की गई है कि कोई भी चीज़ जो है विधानसभा से पारित हो रही है तो विधान परिषद से भी पारित होना चाहिए। तो इस संदर्भ में हम देख सकते हैं कि विधान परिषद में हो जाएगा, कम से कम ये तो होगा ना कि विलंब होगा, है ना। तत्काल सरकार कोई अपने फ़ायदे के लिए करना चाहती है तो वो विलंब जो है कहीं ना कहीं उस तत्काल जो फ़ायदा है सरकार का उससे क्या करेगा, उसको रोक देगा। दूसरी बात ये है कि इसका जो प्रतिनिधित्व है इसमें बहुत सारा जो समाज के अलग अलग जो तबके हैं उनका प्रतिनिधित्व है, तो वहाँ पर क्या होगा, एक विरोध भी आएगा, भले ही वो उसको रोक ना पाए उस कानून को, लेकिन विलंब पैदा कर सकता है, साथ ही साथ अपना विरोध जता सकता है, क्योंकि वहाँ जो विरोध होगा वो मीडिया के माध्यम से आम जनता के बीच में आएगा, है ना। और आम जनता के बीच में सरकार अपनी छवि जो है ख़राब नहीं करना चाहती है। तो इसीलिए क्या है कि इसको दो रूपों में देख सकते हैं, एक बाधक के रूप में भी देख सकते हैं और दूसरा अपने लोकतंत्र के लिए, आम जनता की भलाई के लिए भी इसको देख सकते हैं, है ना। तो उस समय की बात करें हम तो उस परिस्थिति हम ज़्यादा इसको किस रूप में देखेंगे, आम जनता की भलाई के रूप में देखेंगे, है ना। एक बेहतरीन चीज़ हुई, वो क्या हुई, द्विसदनीय व्यवस्था का गठन की बात की गई, है ना। ठीक है, अब आगे चलते हैं। <clears throat> अगला पॉइंट जो है हमारा क्या है, इंग्लैंड में भारत परिषद की समाप्ति की गई है ना। जो भारत सचिव था उसके लिए एक परिषद बनाई गई थी जो भारतीय मामलों में उसकी क्या करता था, मदद करता था, उसके क्या करता था, उसको सलाह देता था, है ना। अब उसकी कोई रिलेवेंसी वैसी नहीं रह गई, तो इसीलिए क्या किया गया, इसको जो है क्या किया गया, समाप्त किया गया, ठीक है। भारत में इंग्लैंड में भारत परिषद की समाप्ति कर दी गई, ठीक। अब इसके अलावा यहाँ सॉरी यहाँ पे पॉइंट देना भूल गए हैं, मतलब ये अगला पॉइंट है, है ना। यहाँ पे क्या किया गया, 1935 के अधिनियम में जो सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व का जो चलन शुरू हुआ था 1909 के अधिनियम से, जिसमें मुसलमानों के लिए क्या गया था, क्या किया गया था, पृथक निर्वाचक मंडल की स्थापना की गई थी, सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व की बात की गई थी। तो क्या किया गया, 1919 के अधिनियम में हमने देखा सिखों के लिए, एंग्लो इंडियंस के लिए, यूरोपियंस के लिए क्या किया गया, उसका विस्तार किया गया। और 1935 के अधिनियम में क्या किया गया, इसका और विस्तार करते हुए दलित महिलाओं, दलित दलित महिलाओं और मजदूर वर्गों तक क्या किया गया, उसका विस्तार कर दिया गया, ठीक है। अगला पॉइंट जो है आपका क्या है कि इसमें इस 1935 के अधिनियम में एक प्रावधान किया गया कि केंद्रीय लोक सेवा आयोग, राज्य लोक सेवा आयोग, संयुक्त लोक सेवा आयोग का क्या किया जाए, गठन का प्रावधान किया गया, ठीक है। अगला पॉइंट है वो ये है कि एक संघीय न्यायालय की स्थापना का प्रावधान किया गया है ना। संघीय न्यायालय चूँकि एक अखिल भारतीय संघ की बात की गई थी, तो अखिल भारतीय संघ की बात जब की गई तो इसका मतलब ये है कि जब संघीय व्यवस्था होती है तो संघीय स्तर पे क्या होता है, राज्य राज्य के बीच में, संघ और राज्य के बीच में क्या होता है, विभिन्न प्रकार के विवाद उत्पन्न होते हैं। तो उसको क्या करना था, उन सारे विवादों का निपटारा करना होता है, तो उसके लिए एक संघीय न्यायालय की स्थापना की बात की जाती है। जैसे आप अमेरिका में देखिए संघीय व्यवस्था, फेडरल सिस्टम है वहाँ पर, तो वहाँ पर एक संघीय न्यायालय है, है ना। तो उसी प्रकार के न्यायालय की बात की गई थी। और इसी अधिनियम के तहत जो क्या किया गया, उन्नीस सौ सैंतीस में भारत में एक सर्वोच्च न्यायालय का गठन किया गया था, जिसके कि जो पहले जो चीफ जस्टिस थे वो थे, कौन थे, मॉरिस गोयर थे। ये सब चीज़ें आपके प्री में पूछी जा सकती हैं, इसलिए सब चीज़ों को ध्यान रखिएगा। ये भी पूछा जा सकता है कि उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम से के तहत जो है भारत में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कब की गई थी, तो एक संघीय न्यायालय की स्थापना कब की गई थी, उन्नीस सौ सैंतीस में की गई थी। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। अगला पॉइंट जो है वो ये है कि एक जो अब चूँकि एक विकास की अवस्था पे हम पहुंच रहे हैं, हम एक अखिल भारतीय संघ की स्थापना की बात करने लगे हैं, तो अब यहाँ पे क्या हुआ कि वित्तीय व्यवस्था को बेहतर रूप से सुचारू करने के लिए, वित्तीय नियंत्रण के लिए और सारी चीज़ों का वित्तीय प्रबंधन यानी मैनेजमेंट जिसको कहते हैं, उसके लिए क्या किया गया, इसमें एक प्रावधान किया गया कि आरबीआई का क्या किया जाए, स्थापना किया जाए। तो हम देखते हैं कि भारत में आज भी आरबीआई है, है ना, इसके ऊपर कभी फिर बात कर लेंगे। लेकिन यहाँ समझने वाली बात यह है कि ये जो उन्नीस सौ पैंतीस का अधिनियम है, उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम की अगर हम बात करें तो हम ये देख सकते हैं कि हम संवैधानिक विकास की अवस्था में एक ऐसे पड़ाव पर, प्रक्रिया में एक ऐसे पड़ाव पर पहुंच गए हैं जहां पे क्या है कि बहुत सारी चीज़ें हमारे जो आधुनिक जो संविधान हमारे पास है उसका एक बहुत बड़ा जो हिस्सा है वो क्या है उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम से लिया गया है। और ये भी दिखाई पड़ता है कि हम जो है एक उत्तरदायी सरकार की स्थापना के साथ साथ अखिल भारतीय संघ की स्थापना की बात करने लगे हैं, है ना। और किसी भी तरीके की जो, जैसे मान लीजिए क्या है कि ये द्विसदनीय व्यवस्था की बात करने लगे हैं जो कि आज भी हमारे देश में दिखाई पड़ता है। तो ये आपका जो है 1919 का अधिनियम है, 1935 का अधिनियम है। बहुत अच्छे ढंग से समझिए, बहुत अच्छे तरीके से इसको क्या कीजिए, अपने दिमाग में बैठाइए। और सबसे अच्छा तरीका जो है वो ये है कि प्री के लिए अगर पढ़ रहे हैं तो जो भी जितने भी क्वेश्चन आए हुए हैं उन सारे क्वेश्चन को क्या कीजिए, इसके द्वारा पढ़ करके उसको सारे क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए। हम भी आपको क्या करेंगे, पूरा क्वेश्चन आंसर कराएंगे इसमें। और साथ ही साथ ये जो पढ़ाई है सिर्फ प्री तक सीमित मत कीजिए, है ना। आपकी कोई भी पढ़ाई जो है वो आपको मेंस और इंटरव्यू, ये चीज़ हो सकता है कि आपके इंटरव्यू में ना पूछा जाए, ये चीज़ हो सकता है कि आपके प्री में ना पूछा जाए, लेकिन हमने इस पढ़ाई के दौरान में ये समझा ना भाई कि कुछ चीज़ें स्वाभाविक हैं। जैसे ये विदेशी सत्ता है तो विदेशी सत्ता अपनी सत्ता को बनाए रखने के लिए कार्य करेगी, ना कि हमारे हित में कोई काम करती है ना। तो इसका मतलब ये अंडरस्टूड मान लें कि क्या है कि ये ऐसा ही होगा और ऐसे ही होगा, है ना। तो इसका मतलब ये है कि हमें आज जो है ब्रिटेन से नफ़रत नहीं होगी, हमें आज कोई अंग्रेज़ देख करके हम उसको गाली नहीं देंगे, है ना। तो ये चीज़ें जो स्वाभाविक मान लेने वाली जहाँ तक बात है, तो वो क्या करता है, आपको कूल एंड काम रखता है, है ना। जो कि क्या है कि एक अच्छा निर्णय लेने के लिए, एक तार्किक निर्णय लेने के लिए क्या होता है, बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ होती है, है ना। और हमारा संविधान भी यही कहता है कि आप जो है क्या करें, विश्व शांति की बात करें, इंसानियत की बात करें, लोगों का अधिकतम विकास की बात करें, और अगर कहीं कोई अपराध है, कहीं कोई चीज़ ऐसी हो रही है तो उसके लिए एक अलग सिस्टम बना हुआ है, यानी न्यायपालिका है, पुलिस व्यवस्था है, वो उसको अपना काम करने दीजिए, है ना। त्वरित न्याय, ये सब चीज़ें जो हैं तभी आती हैं या इस तरीके की घटनाएं तभी होती हैं जब आपके अंदर क्या होता है, धैर्य कम होता जाता है, है ना। तो हमारे संविधान में जो धैर्य और ये सारी चीज़ें जो कही गई हैं, है ना, एक सौहार्द की बात की गई है, उन सभी चीज़ों को अगर क्या करना है, व्यवहारिक रूप प्रदान करना है, तो आपके माध्यम से, आपके माध्यम से इसलिए क्योंकि आप क्या हैं, इस देश का भविष्य हैं, एक कहना चाहिए कि भाव, भावी प्रशासक हैं आप। तो भावी प्रशासक हैं तो इसका मतलब भावी प्रशासक को कैसा होना चाहिए, आप संविधान बहुत अच्छे ढंग से पढ़िए और उसके अकॉर्डिंग अपनी सारी जितने भी आपके पास गुण हैं अवगुण हैं उसको आप क्या करिए, एक लिस्टिंग करिए उसकी, और ये देखिए कि हमारे पास संविधान के अकॉर्डिंग क्या क्या चीज़ है और संविधान के विरुद्ध क्या क्या चीज़ें हैं। तो अब आपको ये समझ में आ जाएगा कि जो विरुद्ध है संविधान की वो कितना सही है कितना गलत है। तो आपको ये समझ में आएगा कि ये मानवता के विरुद्ध है। तो आप ये हमेशा याद रखिएगा कि आज आप अगर मानवता के विरुद्ध जाते हैं, माहौल कुछ मानवता के विरुद्ध वाला बनने लगता है, तो ये हमेशा याद रखिएगा कि कहीं ना कहीं वो विरुद्ध माहौल आपके विरुद्ध भी हो सकता है, है ना। तो पूरे व्यवस्था को अगर सुचारू रूप से चलाना है और उत्तरोत्तर उसका विकास करना है, अपने लोकतंत्र को मजबूत बनाना है, तो भावी प्रशासकों को क्या करना होगा, सबसे महत्वपूर्ण चीज़ ये है कि वो जो है संविधान के अनुसार अपनी पर्सनालिटी का डेवलपमेंट करें। जब वो ये कर लेंगे तो स्वाभाविक सी बात है कि उनके लिए ये सारे एग्ज़ाम क्रैक करना कोई मुश्किल का काम नहीं है। बहुत आसानी से आप क्या कर सकते हैं, अपनी मंजिल तक पहुंच सकते हैं और अपने देश को भी बहुत ऊंचाई पर लेके जा सकते हैं। ठीक है, तो आज यहीं तक, इजाज़त दीजिए, नमस्कार।